मध्य रेल Nagpur मंडल के तहत रेलवे सुरक्षा बल के जवान ने ऑनलाइन शिकायत पर चलती ट्रेन में यात्री को मोबाइल चुराने वाले आरोपी को पीछा कर धर दबोचा। घटना पुलगांव की है। आरोपी का नाम हिवरा पुलगांव निवासी तेजस सहारे बताया गया है। उसके पास से चोरी किया मोबाइल भी जब्त किया गया।
प्राप्त जानकारी के अनुसार Nagpur निवासी करण पोतदार विदर्भ एक्सप्रेस के ए टू कोच में मुंबई तक सफर कर रहे थे। इसी दौरान किसी ने उनका मोबाइल चुरा लिया। उन्होंने रेलवे के ऑनलाइन हैंडल पर इसकी शिकायत की। इस समय ट्रेन पुलगांव पार होने की थी। जानकारी मिलते ही आरपीएफ के रंजन तेलंग, पवन कुमार और नवनाथ ने ट्रेन में तलाशी शुरू कर दी। इसी दौरान एसी कोच के पास खड़ा एक युवक चलती ट्रेन से कूदकर भागने लगा। रंजन, पवन और नवनाथ भी उसके पीछे भागे। करीब 500 मीटर दौड़ने के बाद चोर को तीनों आरपीएफ जवानों ने धर दबोचा। उसके पास से करण से चुराया गया मोबाइल भी बरामद हुआ। पकड़े जाने के बाद आरोपी ने अपना नाम तेजस बताया और चोरी की कबूली दी। उसे तुरंत गिरफ्तार कर आगे की कार्यवाही के लिए मामला जीआरपी को सौंप दिया गया। उक्त कार्रवाई वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त आशुतोष पांडे के मार्गदर्शन में पूरी की गई।